जय Bageshwar Dham सरकार, जय बालाजी सरकार। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 8 नवंबर 2022 को कार्तिक पूर्णिमा है, पर इस कार्तिक पूर्णिमा में पड़ रहा है चंद्र ग्रहण। तो इस चंद्र ग्रहण से जुड़ी हुई बहुत सारे सवाल प्रश्न आप सभी लोगों के मन में ज़रूर आ रहे होंगे, जिनका जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो दोस्तों, सबसे पहला जो सबसे ज़्यादा सवाल पूछा जा रहा है कि आखिर ये चंद्र ग्रहण कब से कब तक है, इसका सूतक काल कब से लगेगा। तो इसका जो जवाब है वो ये है कि जो इसका सूतक काल है वो 8 नवंबर को ही सुबह साढ़े आठ बजे से शुरू हो जाएगा, जो कि शाम शाम के छः बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगा। उसके बाद दोस्तों जो चंद्र ग्रहण रहेगा वो चंद्र ग्रहण शाम के पाँच बजकर बत्तीस मिनट से रहेगा और छः बजकर शाम के ही उन्नीस मिनट तक चलने वाला है। मतलब ये आधे एक घंटे का जो बीच का समय है, इसी समय जो है चंद्र ग्रहण पड़ने वाला है। अब दोस्तों जो सूतक काल जो सुबह लग रहा है साढ़े आठ बजे से, वो सूतक काल की जो समाप्ति है वो चंद्र ग्रहण की समाप्ति के साथ में ही होगी, ठीक है। तो अगर अंदाजे से कहें और आप किसी के बातों में ना आएँ तो शाम के साढ़े पाँच बजे से लेकर शाम के साढ़े छः बजे तक आप मान सकते हैं कि ये चंद्र ग्रहण रहने वाला है और इस समय के बीच में आपको कुछ भी नहीं करना है। मतलब कि सिर्फ भगवान के नाम का उच्चारण करना है, ना ही खाना है ना ही पीना है, कुछ नहीं करना है, सिर्फ भगवान के नाम का उच्चारण करना है। उसके बाद दोस्तों अब जो है कई सारे लोगों के उन्हें प्रश्न आ रहा है कि हम जो है देव दीपावली जो होती है, जिसे हम लोग कार्तिक पूर्णिमा जो आ रही है, देव दीपावली कैसे मनाएं, अब हम लोग दीपदान कैसे करेंगे। तो दोस्तों इसका जो जवाब है वो ये है कि आप लोग जो है साढ़े छः बजे के बाद स्नान करके अपने घर के भगवान को स्नान कराकर शुद्ध होकर बिल्कुल साढ़े छः बजे के बाद जो है आप लोग दीपदान मंदिरों में, वृक्ष के नीचे या नदी बावड़ या तालाब में जाकर दीपदान कर सकते हैं। दीपदान करने का मतलब ये नहीं कि आप लोगों ने जो है पानी में आपको जो है दीपक तैराने, घाट पर दीपक लगाने, ठीक है। जो दीपदान करने का फल आपको धनतेरस, छोटी दीपावली, दीपावली के दिन नहीं मिला है, उन सभी का जो फल है वो आपको देव दीपावली के दिन ज़रूर मिलेगा अगर आप लोग इस दिन दीपदान करते हैं। पर दोस्तों चंद्र ग्रहण होने के कारण आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप शाम साढ़े छः बजे के बाद में जो है अपना दीपदान कर सकते हैं। कोई उपाय भी करने वाले हैं तो वो साढ़े छः बजे के बाद कर सकते हैं, पर साढ़े छः बजे के पहले आपको ना ही दीपदान करना है ना ही कुछ करना है। साढ़े छः बजे के बाद कर भी रहे हैं तो स्नान करके शुद्ध होकर आपको जो है यहाँ पर क्या करना है, दीपदान करना है। उसके बाद दोस्तों जो गर्भवती महिलाएं हैं उन्हें इस चंद्र ग्रहण के बीच में जो है कुछ ज़्यादा जो है विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि कोई भी धारदार जो चीज़ है ना वो अपने पास नहीं रखनी चाहिए और बहुत सी कुछ, और इस समय बाहर भी नहीं निकलना चाहिए। तो बस थोड़ा गर्भवती महिलाओं को थोड़ा विशेष ध्यान देना है। इसके बाद में कोई भी दिक्कत नहीं है। जो मतलब जिनको बीमारी है या जो बुज़ुर्ग हैं उनको छूट रहेगी इस चंद्र ग्रहण के बीच में। आप जो है मतलब कुछ भी खा सकते हैं, कुछ भी पी सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। पर कोशिश कीजिएगा कि जब चंद्र ग्रहण का जो एक घंटा है उस घंटे के बीच में आप कुछ ना खाएं ना पिएं, सिर्फ भगवान का नाम लें। हालांकि सूतक काल के बाद भी कुछ खाया या पिया नहीं जाता है, पर आप लोग खा सकते हैं। पर कोशिश कीजिएगा कि आप सूतक काल के बाद भी कुछ ना खाएं, कुछ ना पिएं। पर जो गर्भवती महिलाएं हैं, बूढ़े लोग हैं, उन लोगों के लिए कोई दिक्कत नहीं है। जो बच्चे हैं वो लोग खा पी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उनके लिए। अगर आपको इसके अलावा भी आपके कोई प्रश्न है तो आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। जय Bageshwar Dham सरकार, जय बालाजी सरकार, जय bageshwar महादेव।